साथियों लोगडाउन के दौरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की संस्ताओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतरक्ता दिखाने की जरुरत है विशेशकर कंटेंडमेंट जौन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजेनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये एक सो तीस करोड देश वाचों के जीवन की रक्षा करने का अभियान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्मिक्ता रही कि ऐसी स्थिति ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न ज़ले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लोगडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमा करवाए गए है इस दौरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में अठारा हजार करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लिकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन यहने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दिया गयी कि अधिए लोगों प्रूप्त की अ zव jedem के ढादा।